आइए आप सभी का स्वागत है SONU HOME KNITTING चैनल में। तो मैं सबके लिए एक सॉक्स लेके आई हूँ, जो कि एक पट्टी बनाएँगे हम और इससे हम तीन तरह के सॉक्स बनाना बताएँगे आपको। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते, ना सब्सक्राइब करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो इसके लिए आप कोई भी साइज़ में बना सकती हैं। तो यहाँ पे मैंने एक फंदों से शुरू करके बनाया हुआ है। आप चाहे तो इस तरह से भी नॉर्मल जैसे हम बुनते हैं उस टाइप से भी आप इसे बुनाई कर सकती हैं। सीधी सीधी जिस तरह से हम बुनते हैं उसी टाइप से। तो चलिए इसके लिए हम लेंगे फोर प्लाई ऊन और क्रोशे जो हमारी ये निडल है, ये हम दस नंबर लेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम एक फंदा ले लेंगे। इस तरह से गांठ लगाना है आपको, ऐसे लिया हमने, इस तरह से लेंगे, इसे गोलाई में लेंगे। अब ये जो धागा है इसके अंदर से निकालेंगे इस तरह से। बहुत लोगों को इस तरह का गांठ देने नहीं आता, इसलिए अब ये धागा जो है छोटा सा इसे खींच देंगे इस तरह से, तो हमारा ये गांठ बन के तैयार हो गया। अब यहाँ पे हम इस तरह से सिलाई डालेंगे। अब जो बड़ा धागा है इसे अब हम खींच लेंगे, तो यहाँ पे हमारी ये बंध जाएगी। अब देखिए यहाँ से हम इस तरह से बनाना शुरू करेंगे। तो मैं कम फंदों में बता रही हूँ आपको। यहाँ लेंगे हम इस तरह से, देखिए सॉरी, ये धागा ऊपर से लेंगे इस तरह से, ऐसे डालते हुए आएँगे और इधर से लेते हुए यहाँ पे बुनेंगे। तो इस तरह से हमें फंदे बढ़ाते हुए रहना है। तो देखिए दो फंदे हो गए, फिर से इधर घूमेंगे, फिर इधर फंदे बढ़ाने हमें, ऐसे लेंगे, सिलाई के ऊपर से धागा घुमाते हुए लाना है और नीचे साइड से हम इसकी इस तरह से धागा खींचते हुए फिर इसकी बुनाई करेंगे। तो यहाँ पे हमारा एक फंदा बढ़ जाएगा। अब ये वाला फंदा बुन लेंगे हम, तो तीन फंदे हो गए। फिर इसी तरह से करेंगे। इससे पहले भी मैंने आपको बताया कि किस तरह से बनेगी। तो देखिए ऐसे लेना है आपको, फिर इस तरह से फिर इसे बुन लेंगे। तो चलिए इसी तरह से दस फंदे कर लेते हैं। हर सिलाई में हमें फंदे बढ़ाने हैं, शुरुआत के फंदे में हमें फंदे बढ़ाने हैं। इस तरह से हमें डालना है और इधर से धागा घुमाते हुए लाना है और इसकी बुनाई कर लेनी है हमें इस तरह से। चलिए तो बुनाई कंप्लीट करते हैं। पहले दस फंदा, उसके बाद फिर दिखाती हूँ। देखिए पाँच फंदे हुए, पाँच और बढ़ा लेंगे हम, तो टोटल हमारे पास दस हो जाएंगे। उसके बाद बताती हूँ मैं। तो यहाँ पे देखिए हमने दस फंदे बनाते हुए कंप्लीट कर लिए, दो, चार, छः, आठ और ये दस। अब यहाँ पे हम कलर चेंज करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे कलर चेंज करते हुए बनाया, आप इस तरह से चाहे तो आप डोरमेट भी बना सकती हैं इसे। अब यहाँ से देखिए सबसे पहले फंदे में हम इस तरह से डालेंगे और यहाँ से हम ये दूसरा धागा लगा लेंगे। यहाँ पर हमने उल्टा बनाया। अब जो येलो कलर का धागा है इसे हम थोड़ा सा खींच लेंगे ताकि हमारे फंदे यहाँ पे टाइट हो जाएं और हम इसे भी खींच लेंगे। अब क्या करना है, ये जो धागा है इसे इस तरह से हम क्रॉस करते हुए ऊपर ले जाएंगे ताकि ये धागा हम सामने ना दिखे हमारा। तो इस तरह से दबाते हुए ऊपर लेके जाएंगे हम इसे। एक फंदा बुना हमने, फिर से देखिए धागा को इस तरह से करेंगे और ये धागा ऊपर चढ़ा लेंगे इस तरह से इधर, तो हमारा धागा यहाँ पे दब जाएगा, फिर ये साइड में नहीं दिखेगी।
मैं पूरी सिलाई हम यहाँ पे बाद में उस धागे को काट लेंगे हम। यहाँ से पूरी सिलाई को आपको उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेना है। देखिए, एक सिलाई हमारी हुई, दूसरी सिलाई भी हम यहाँ पे इसी कलर से उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। पहला फंदा उतार लें या बुन लें, या आपकी मर्ज़ी। इस तरह से लेंगे। देखिए, बुन के हमने तैयार कर लिए। अब इधर से फंदे हम घटाएँगे, उल्टे साइड से फंदे घटाएँगे। एक साथ दो फंदे घटाएँगे हम यहाँ पे। देखिए, एक ही लाइन में मतलब दो फंदे घट जाएँगे, एक इधर साइड में और एक इधर साइड में। तो एक साथ दो फंदों को लेंगे हम यहाँ पे। तो दो का एक कर दिया हमने, फंदे इस पर रखेंगे, इसके बाद इसकी बुनाई करेंगे। लास्ट में फिर दो फंदे हम एक कर देंगे। उल्टे साइड से हम दो फंदे घटाएँगे, सीधे साइड से कोई भी फंदा हम नहीं घटाएँगे। लास्ट में दो फंदे आ गए, दोनों को एक साथ इसे घटा लेना है। सीधी तरफ़ आ गए, कोई भी फंदा नहीं घटाएँगे। पहला फंदा उतारते हुए सारे फंदों को हम उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे हम। फिर से उल्टे साइड आ गए, यहाँ पे फिर से हम फंदा घटाएँगे, दो फंदे घटाएँगे, शुरुआत में एक और लास्ट में एक। तो यहाँ पे दो फंदे एक साथ इस तरह से लेंगे हम सिलाई पे और दो का एक कर देंगे। यहाँ से बुनते हुए जाएँगे एक, दो, तीन और ये चार। लास्ट में आपके दो फंदे रहेंगे, दोनों को एक साथ आपको इस तरह से दो का एक कर देना है। फिर सीधी साइड आ जाएँगे, सीधी साइड सारे फंदों को हम यहाँ पे उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। एक ही पट्टी से आप तीन तरह के सॉक्स बना सकते हैं, किसी भी साइज़ में बना लेंगे आप। देखिए उल्टे साइड आ गए, फिर से हम लेंगे दो फंदों का एक फंदा करेंगे हम, दो बुना हमने नॉर्मल, फिर दो के एक कर देंगे हम। देखिए अब इधर पलट जाएँगे, पहला फंदा उतार लेंगे, यहाँ से दो फंदों को बुनेंगे, सॉरी तीन फंदों को बुनेंगे, टोटल हमारे पास चार है। पलट जाएँगे, देखिए, दो का एक करेंगे और फिर से दो का एक करेंगे। तब हमारे पास दो फंदे रह गए। सीधी तरफ़ आ गए। सीधी तरफ़ से दोनों फंदों को एक एक करके हम बुन लेंगे पहले। उल्टा पहला फंदा उतार लें और इसको बुन लेंगे हम। इस तरह से। पीछे साइड से दोनों फंदों का एक फंदा बना देंगे। यहाँ पे हमारी ये सिलाई कंप्लीट हो जाती है। लास्ट में दो फंदे रहेंगे तो दो का एक कर देना है। जो एक फंदा बचता है इसके अंदर से हम इस तरह से धागे को थोड़ा सा धागे को लंबा खींचेंगे ऐसे। अब ये जो धागा यहाँ पे काटना है इसके अंदर से इस तरह से हमें खींच लेना है और यहाँ पे हमारी इस तरह से गांठ बन के रेडी हो जाएगी, कुछ इस तरह से स्क्वायर शेप में जैसे ही बनाए। अब चलिए इसमें बताती हूँ कि किस तरह से आपको ये करना है, सिलना है। देखिए सीधा भाग है, ये उल्टा भाग है तो सबसे पहले हम उल्टा भाग को इस तरह से रखेंगे। सबसे पहले तो हम इस तरह वाला सॉक्स बना लेंगे, ऐसे भाग वाले, ठीक है। अब देखिए इसे हमने इस तरह से कर लिया दोनों पार्ट को ऐसे। अब यहाँ से सिलते हुए हम जाएँगे, देखिए यहाँ से सिलेंगे हम। एक साथ तीन सॉक्स दिखाने इसलिए मैं जल्दी जल्दी सिल रही हूँ आपको बताने के लिए। अब देखें यहाँ से सिलते हुए येलो कलर का हम यहाँ तक सिल लेंगे पहले, यहाँ से यहाँ तक सिलना है पहले आपको। तो देखिए हमने यहाँ से यहाँ तक इसकी सिलाई कर ली। अब इसके जो हमारे यहाँ पे पिंक कलर है, पिंक कलर का आधा भाग सिलेंगे। तो किस तरह से आधा करेंगे, इसे हम इस तरह से फोल्ड करके देख लेंगे कि आधा कहाँ पे आ रहा है हमारा। तो उसी जगह पे हम इस तरह से उंगली रख लेंगे और यहाँ से इसकी यहाँ तक सिलाई करेंगे। तो देखिए कितनी सिलाई है, एक, यहाँ से काउंट करते हैं तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सातवीं तक, यहाँ तक इसे हम इस तरह से सिल लेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक हमने येलो कलर से सिलाई किया है और इधर से हम पिंक कलर से। अब इसे हम सीधा करेंगे, इस तरह से हम इसे सीधा करेंगे। तो देखिए हमारी क्यूट सी प्यारी सी एक सॉक्स बन के रेडी हो गई है और यहाँ पे हम इस तरह से एक बटन लगा लेंगे ऐसे। तो एक छोटी सी बेबी के लिए हमारी ये बन के रेडी हो गई है। तो ये आपको ये ज़ीरो से लेकर थ्री मंथ बेबी को ही आएगा, ये इतना छोटा सा है। आप इसे बड़े साइज़ में भी बना सकती हैं। तो इस तरह से यहाँ पे एक बटन लगा लेंगे या फिर कोई पॉम पॉम या छोटा सा कुछ भी लगा लेंगे। तो एक सॉक्स हमारी रेडी हो गई। चलिए तो दूसरी बताती हूँ फिर आपको मैं। चलिए तो दूसरी सॉक्स बनाना शुरू करते हैं। इसे उल्टा ही रखेंगे इस तरह से। अब इसके आधा भाग करेंगे, देखिए इस तरह से आधा भाग हमारे यहाँ पे आ रहा है, तो इस तरह से यहाँ पे इस जगह पे आधा है, तो यहाँ से हम सिलाई करेंगे यहाँ तक। देखिए इस तरह से लेंगे हम इसकी सिलाई।
और इसके आधे भाग तक हम इसकी सिलाई करेंगे। अगर ना समझ में आधा भाग तो वहाँ पे आप कुछ निशान लगा लें इसकी। यहाँ तक हमने इसे सिलाई कर ली। अब देखिए, इन दो हिस्सों को पकड़ के हम इसकी गांठ लगाएँगे सबसे पहले। इस तरह से खींचेंगे, यहाँ पे गांठ लगा लेंगे। इस तरह से। इस तरह से करते हुए हमने इसकी सिलाई कर ली। अब इसे सीधा कर लेंगे, देखें, यानी सीधा ही भाग है ये, इस तरह से। अब ये जो पट्टी है, इसे हम इस तरह से रखेंगे, ऐसे। ऐसे रखते हुए हम देखें, इसकी सिलाई करना शुरू करेंगे, यहाँ से निकालेंगे इसे, इधर से, ऐसे लिया हमने। अब इन दो हिस्सों को पकड़ते हुए आपस में इसकी सिलाई करेंगे हम। इस तरह से लेते हुए हम इसकी छोटी छोटी सिलाई लेते हुए हम इसकी सिलाई कर लेंगे। अब देखिए, इस तरह से पकड़ते हुए हम हल्का सा साइड करेंगे, थोड़ा सा इधर से साइड करते हुए हम यहाँ से यहाँ तक इसकी सिलाई करेंगे। चल तो नॉर्मल सिलाई कर लेते हैं पहले। तो यहाँ से यहाँ तक हमने इसकी सिलाई कर ली, धागा पीछे ले जाएँगे सुई को और यहाँ पे गांठ लगा देंगे। अब देखिए जो ये जो सिलाई दिख रही है आपको, यहाँ पे हमें क्रोशिया वर्क करना है। यहाँ हमने सिल लिया, अब आपको ये भाग सिलना है। देखिए ये भाग सिलते हुए यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट करेंगे हम। तो ये भाग भी हम यहाँ से यहाँ तक सिल लेते हैं, पीछे का भाग। सॉरी, इसे हमें सीधे तरफ़ से नहीं सिलना था, उल्टे तरफ़ से सिलना है, क्योंकि ये जो पट्टी हमारी किनारे दिखेगी अंदर में, तो उसी में हमें अंदर से फिर इसमें क्रोशिया का वर्क करना है। तो इस तरह से हम इसे कर लेंगे। देखिए पलटते हुए ऐसे करना है आपको। अब यहाँ से सिलाई करते हुए जाएंगे हम, इस तरह से लिए हम, और एक, एक दूसरे को पकड़ते हुए इस तरह से हम सिलाई कर लेंगे इसकी। इसके ऊपर भाग लेंगे इस तरह से। एक ही धागा उठाना है, ये नहीं कि फिर आप नीचे भी पकड़ ले, देख सकते हैं छोटा सा धागा इस तरह से उठाना है आपको। देखिए छोटा सा धागा उठाना है, इसी में आपको इसकी सिलाई करनी है। चेन लेंगे, छोटा सा धागा लेंगे, अंदर तक नहीं जाना चाहिए। अब यहाँ पे इसकी सिलाई कर देंगे हम इस तरह से लेते हुए। यहाँ गांठ लगा लेंगे, इसके अंदर से डालेंगे और यहाँ पे एक गांठ लगा लेंगे इस तरह से। एक बार और गांठ लगा लेंगे ताकि ये पक्का हो जाए। इधर से हम निकाल लेंगे इसे इस तरह से। ये सिलाई हो गई हमारी, यहाँ से इसे काट लेंगे हम। अब देखिए ये भाग सिलेंगे हम, यहाँ से यहाँ सिल लेते हैं, इसे हम साइड कर लेते हैं, इसे सिल लेते हैं। यहाँ से लेंगे हम, नीचे साइड हम गोलाई में सिलेंगे। हाफ़ इंच तक आपको इसे छोड़ देना और उसके बाद हम यहाँ से इसकी गोलाई में सिलेंगे। तो देखिए इतनी है। अब यहाँ से हम गोलाई में सिल लेंगे इस तरह से लेते हुए। इस तरह से निकाल लिया हमने। अब इसे हम इस तरह से खींच लेंगे। अब यहाँ पे एक दो गांठ लगा लेंगे, इधर से उधर धागा पार करते हुए हम यहाँ पे इस तरह से लेंगे और इसे गांठ लगा लेंगे हम यहाँ पे। एक बार और गांठ लगा लेंगे, धागे को काट लेंगे हम। अब इस सॉक्स को सीधा करेंगे हम इस तरह से। ये सॉक्स हमारी इस तरह से बन के आई है, देखिए। अब इसमें हमें क्रोशे वर्क करना है तो किस तरह से देख लीजिए। अब यहाँ पे दूसरा कलर लेंगे। अब देखिए क्रोशे यहाँ पे डालेंगे हम इस जगह पे, यहाँ से धागे खींचते हुए लाएंगे हम, यहाँ एक चेन बना लेंगे इस तरह से गांठ लगाते हुए, फिर एक और ये दो चेन बनाए हमने, फिर इसी जगह पे डालेंगे हम। यहाँ डबल क्रोशिया करना है आपको। इस तरह से हमने इसे डबल क्रोशिया कर लिया, एक डबल क्रोशिया, डबल क्रोशिया ज़्यादा बड़ा नहीं करना है आपको, ये दूसरा डबल क्रोशिया, फिर क्रोशिया पे धागा लेंगे। देखिए अब यहाँ से थोड़ी दूरी पे छोड़ते हुए, यहाँ तो चेन तो है नहीं, तो थोड़ी दूरी पे छोड़ते हुए अंदाजे से फिर यहाँ पे बगल में कर लेंगे हम यहाँ पे डबल क्रोशिया। ज़्यादा बड़ा बड़ा डबल क्रोशिया नहीं करना है आपको, दो डबल क्रोशिया और ये तीसरी डबल क्रोशिया फिर से लेंगे। देखिए थोड़ी सी जगह छोड़ेंगे और उसके बगल में फिर यहाँ पे हम करेंगे तीन डबल क्रोशिया।
दो डबल क्रोशिया, तीसरी डबल क्रोशिया। तो देखिए अब जो क्रोशिया का डिज़ाइन है इस तरह से करते हुए हम यहाँ से यहाँ से करते हुए आएंगे। चाहे तो आप कट वर्क भी इसमें कर सकती हैं, तो वो किस तरह से वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो देखिए ये ना करते हुए अगर आप ये चाहें तो ये कर सकती हैं। जैसे मैंने यहाँ पे तीन चेन लिया हुआ है, तीन चेन लेने के बाद देखिए सेकंड वाले जो पहले जो हमने चेन बनाया था इसी में लेंगे हम और इस पहले वाली चेन से निकाल लेंगे। देखिए इस चेन में डालेंगे और ये पहले वाली चेन से निकाल लेंगे। ओके, अब इसके बाद यहाँ पे लेंगे हम एक सिंगल क्रोशिया, दूसरी सिंगल क्रोशिया। जहाँ दूसरी सिंगल क्रोशिया लेंगे वहीं पे हम चेन बनाएंगे एक और ये दो, दो चेन लिया। अब जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाया था इन दो धागों को इस तरह से उठाना है हमें और यहाँ से इस पहली चेन से निकाल लेंगे। फिर से देखिए यहाँ पे सिंगल क्रोशिया करेंगे हम, एक सिंगल क्रोशिया, ये दूसरी सिंगल क्रोशिया। अब यहाँ पे फिर से हम एक और ये दो चेन ले लेंगे और यहाँ पे इस तरह से लेंगे धागे को और इस चेन से निकाल लेंगे। तो इस तरह से छोटी छोटी कट वर्क में भी आप कर सकती हैं यहाँ पे इसे। तो एक सिंगल क्रोशिया बनाया, ये दूसरा सिंगल क्रोशिया बनाया हमने। फिर लेंगे हम एक और ये दो चेन, चाहे तब तीन चेन भी ले सकती है, ज़्यादा कट वर्क दिखना है तो इसको आपको क्या करना है, थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा ले लेना है आपको, तीन चेन ले लें। तो एक लिया हमने, ये दूसरा सिंगल क्रोशिया हो गया। फिर यहाँ पे एक और ये दो चेन ले लेंगे। इस तरह से धागे को उठाएंगे, दोनों धागे को उठाना है सिंगल क्रोशिया वाले, ऐसे लेना और पहले चेन से निकाल लेना है। तो पूरा राउंड इसी तरह से हम करेंगे, एक सिंगल क्रोशिया, ये दूसरी सिंगल क्रोशिया। फिर यहाँ पे हम एक और ये दो चेन लेंगे, इन दोनों धागों को इस तरह से उठाना है हमें, पहले चेन से निकालना है। फिर एक सिंगल क्रोशिया करेंगे, उसके बगल में एक और सिंगल क्रोशिया करेंगे, उसके बाद ये डिज़ाइन बनाएंगे। तो कुछ इस तरह से कट पर आ जाएगी। तो पूरा राउंड घुमाते हुए मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए ये पूरा राउंड घुमाते हुए आएंगे हम और यहाँ पे आके इसे बंद करेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए पूरा राउंड घुमाते हुए हमने कर लिया। अब एक सिंगल क्रोशिया हमने तो यहाँ किया और एक सिंगल क्रोशिया यहाँ पे लेते हैं हम यहाँ पे कर लेंगे ताकि इसे हम जॉइंट कर लें, इस पहले चेन से निकाल लेंगे। धागे को यहाँ पे कट कर लेना है आपको। तो देखिए सॉक्स कुछ इस तरह से ये बन के आएगी हमारी ये। देखिए ये दो पैर के अलग अलग बनेंगे इसमें, एक तो इधर मुड़ी हुई है, दूसरा रहेगा तो फिर इधर इधर से मुड़ी हुई रहेगी इधर। देखिए कितनी प्यारी और कितनी खूबसूरत। किसी भी साइज़ में इस सॉक्स को बना सकते हैं आप। तो ये भी आपकी जीरो से लेके थ्री मंथ बेबी के लिए पैर के लिए है। एड़ी के पास कुछ हमने इसमें गोलाई दी हुई है। देखिए तो चलिए तीसरा सॉक्स बताती हूँ फिर मैं आपको। चलिए तो तीसरी सॉक्स बनाना शुरू करते हैं। इस तरह से उल्टा करेंगे हम इसे। ये सॉक्स बनाना बहुत ही आसान है ये।
तीसरी सॉक्स के लिए। तो यहाँ पे देखें, यहाँ से हम छोटी छोटी सिलाई लेते हुए यहाँ तक जाएँगे। यहाँ पे हम धागे पे गांठ नहीं लगाएँगे। तो इस तरह से ले लेंगे। यहाँ से शुरुआत करेंगे इसे हम। ज़्यादा बड़ा सिलाई नहीं लेना है आपको इसमें। सबसे किनारी वाली जो हमारी होती है चेन, उसमें हम लेते हुए जाएँगे साइड से। देखिए, पीछे गांठ नहीं लगाना आपको। इस सॉक्स में भी हम क्रोशे वर्क करेंगे। यहाँ लेंगे, इस तरह से इसे निकाल लेंगे। सुई को यहाँ पे छोड़ेंगे। अब इन दो आपस को गांठ को इस तरह से हम लेंगे और इसे खींचते हुए हम यहाँ पे देखिए गांठ लगा लेंगे पहले हम इसे। ऐसे लिए हमने इसे टाइट करके गांठ लगाना एकदम। दो तीन मजबूती से गांठ लगा दे इसमें। धागे को काट लेंगे यहाँ पे हम। अब इसे इस तरह से पकड़ेंगे। अब पिंक कलर से इसकी सिलाई करेंगे यहाँ से यहाँ तक देखिए। यहाँ से लेंगे, ये एड़ी भाग है हमारा तो एड़ी इस तरह से नीचे से इसे सिलना शुरू करेंगे हम इसमें। चलिए यहाँ से फटाफट सिल लेते हैं इधर। यहाँ तक हमने इसकी सिलाई कर ली, अब यहाँ पे गांठ लगा लेंगे हम। धागे को घुमाते हुए गांठ लगा लें आप इसमें। एक बार और गांठ लगाएँगे। अब यहाँ से इसके आधे भाग फिर से करेंगे हम इस तरह से फोल्ड करना है आपको। और फोल्ड करके देखना है कि आधा भाग कहाँ पे आ रहा है। तब यहाँ से सिलते हुए यहाँ तक आएँगे हम। इस तरह से दोनों छोर को पकड़ लें आप अच्छे से।
चलिए यहाँ तक सिल लेते हैं आधा भाग तो। तो देखिए सीधा करने के बाद कुछ हमारी सॉक्स इस तरह से दिख रही है। अब यहाँ से जो साइड में किनारी है यहाँ पे हम इस तरह से क्रोशिया से डिज़ाइन बनाएंगे। अब यहाँ से शुरू करेंगे। इसे डाल लिया हमने, इसमें टाइट कर लिया, इसे धागे को इस साइड कर दें ताकि यहाँ पे हमारा ये चेन अच्छे से बन जाए। फिर यहाँ से लेंगे एक, दो और ये तीन चेन। तीन चेन लेने के बाद जो सेकंड वाला चेन है इसमें हम डालेंगे और स्लिप स्टिच करते हुए पहले चेन से निकाल लेंगे। अब यहाँ पे देखिए थोड़ी दूरी पे छोड़ते हुए यहाँ पे हम एक सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर से एक और सिंगल क्रोशिया करेंगे। अब यहाँ पे हम फिर से डिज़ाइन बनाएंगे। फिर एक, दो, तीन चेन लिया हमने। तीन चेन लेने के बाद देखिए ये दो धागे उठाएंगे, ये धागा और ये धागा जो हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया किए उन दो धागों को उठाएंगे और इस तरह से इसके अंदर से निकाल लेंगे। फिर यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया करेंगे, एक सिंगल क्रोशिया, ये दूसरा सिंगल क्रोशिया। फिर यहाँ से चेन लेंगे एक, दो और ये तीन, तीन चेन लिया हमने। फिर दो धागे इस तरह से उठाएंगे, इस तरह से उठाया हमने और इसे भी इस तरह से लिया और पहले चेन से निकाल लेंगे। फिर यहाँ पे दो सिंगल क्रोशिया करेंगे, पहला सिंगल क्रोशिया और दूसरा सिंगल क्रोशिया। दूसरा सिंगल क्रोशिया जहाँ हम करते हैं वहीं पे हमें इस डिज़ाइन को बनाना, लेकिन तीन चेन लेंगे ताकि ये जो हमारी ये कट वर्क है ये ज़्यादा अच्छे से दिखे। ये ये लेंगे यहाँ पे और इन दोनों धागों को उठाना है हमें और ये पहले चेन से निकाल लेंगे स्लिप करते हुए। फिर से देखिए यहाँ पे लेंगे, सिंगल क्रोशिया करेंगे एक, फिर से एक सिंगल क्रोशिया करेंगे, तीन चेन लेंगे, एक, दो और ये तीन चेन। फिर यहाँ पे इसे उठाना है और इस धागे को उठाना है। दो धागे को हमने उठाया। अब यहाँ पे हम पहले चेन से निकाल लेंगे स्लिप करते हुए। फिर से लेंगे एक सिंगल क्रोशिया, दूसरी सिंगल क्रोशिया, एक, दो और ये तीन चेन। फिर से इसे उठाना इस तरह से, पहले चेन से निकालेंगे। फिर देखिए फिर से हम करेंगे एक सिंगल क्रोशिया, दूसरी सिंगल क्रोशिया। अब यहाँ पे फिर से हम एक, दो और ये तीन चेन। पूरा राउंड हमारा इसी तरह से कंप्लीट हो गया। इस तरह से करते हुए यहाँ के इसे हम जॉइंट करेंगे। तो चलिए राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। तो इस तरह से हमारी सॉक्स रेडी हो जाएगी। इसमें आपको आगे हम यहाँ सुई की मदद से इसमें मोती लगा लें। मैंने सिर्फ इसमें रख के बताया आपको। चाहे तो यहाँ पर एक छोटा सा फ्लावर भी लगा सकती हैं। तो कितनी क्यूट, कितनी प्यारी सी हमारी सॉक्स बन के रेडी हो गई है देखिए, और बहुत जल्दी बन जाती है।
तो चलिए बनाइए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आज का वीडियो आप सबको कैसा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं कुछ नए वीडियो के साथ। Thank you.